हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप दोस्तों? आज मैं आपको बताने वाला हूं, मैंने एक वीडियो बनाई थी whatsapp का एक लेटेस्ट अपडेट नया फीचर आया था जो कि सिक्योरिटी को लेके WhatsApp Link a Device करके। दोस्तों link a device में लोगों को हो क्या रहा था दोस्तों, वहाँ पर उसमें एक प्रॉब्लम आ रही थी लोगों को अपने अपना फिंगरप्रिंट लिंक करने में या link a device में अपना फिंगरप्रिंट को यूज़ करने में लोगों को प्रॉब्लम आ रही थी। दोस्तों आज की वीडियो में बताऊंगा कैसे आप अपने मोबाइल में फिंगरप्रिंट का ऑप्शन इनेबल कर पाएंगे link a device में जाके और कैसे उसका यूज़ करेंगे। दोस्तों अगर आपने मेरी वाली वीडियो नहीं देखी है link a device क्या है ये ऑप्शन और कैसे यूज़ करते हैं, तो उसका लिंक मैं आई बटन में दे दूंगा, चाहे तो वहाँ जाके आप देख सकते हैं। दोस्तों तो आज मैं आपको बताऊंगा कैसे आप अपने फिंगरप्रिंट को इनेबल करेंगे, या बोल सकते हैं अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है अपना फिंगरप्रिंट लिंक करने में या फिंगरप्रिंट को यूज़ करने में link a device वाले ऑप्शन पे, तो पूरी स्टेप बताऊंगा कैसे आप उसको इनेबल करेंगे, या धीरे धीरे बिल्कुल एक एक स्टेप बताऊंगा कैसे आप एक्चुअल में एक्टिवेट कर पाएंगे और प्रॉब्लम को आपको हंड्रेड परसेंट सोल्यूशन मिलेगा। दोस्तों तो वीडियो को स्किप मत करिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा तो ही आप समझ पाएंगे। तो चलते हैं दोस्तों आगे। मेरा नाम Sunny अरोड़ा और आपका स्वागत है मेरे चैनल SA TECH में। तो दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कैसे आप अपने मोबाइल में फिंगरप्रिंट को चालू करेंगे WhatsApp Link a Device में ऑप्शन में फीचर में जाके, या कैसे उसका इनेबल कर पाएंगे जिनके मोबाइल में ये चल नहीं रहा है। तो सबसे पहले आपको कर लेना है अपने मोबाइल को whatsapp को ऑन। whatsapp पे ऑन करने के बाद आपको जाना है यहाँ थ्री डॉट पे, यानी यहाँ जाना है whatsapp web पे। आप जैसे ही whatsapp web ऑन करेंगे तो आपको ऐसा ऑप्शन मिल जाएगा। आपको जैसे link a device पे क्लिक करेंगे तो अगर आपने फिंगरप्रिंट को ऐड नहीं करा हुआ तो बाय डिफ़ॉल्ट ये पिन से भी वर्क करेगा। ऐसा नहीं कि सिर्फ फिंगरप्रिंट ही वर्क करेगा। आप देख रहे हैं मेरे पास अभी फिंगरप्रिंट मैंने इनेबल नहीं करा तो बाय फिंगरप्रिंट सॉरी बाय पिन का मेरा ये प्रोटेक्ट के थ्रू यूज़ करेगा, मतलब पिन को प्राइवेसी की तरह पासवर्ड की तरह इसको यूज़ कर रहा है। तो जब तक मैं अगर पिन नहीं डालूंगा तो वो लिंक डिवाइस नहीं होगी, तो मतलब ये भी सिक्योरिटी का फीचर है। बट अगर आपको ये फिंगरप्रिंट को यूज़ करना है तो उसके लिए सबसे पहले आपको बता दूं कहाँ जाके ये ऑप्शन को ऑन करता है। आपको जाना है यहाँ थ्री डॉट में, यहाँ जाना है सेटिंग पे, सेटिंग में जाने के बाद जाना है अकाउंट पे, यहाँ जाना है आपको प्राइवेसी में, नीचे आएंगे आप फिंगरप्रिंट लॉक में, ये ऑप्शन ऑप्शन मिल जाएगा। सबसे पहले आपको इस ऑप्शन को ऑन करना है। इसको ऑन करेंगे दोस्तों, अभी ये एरर दे रहा है सेटअप ऑफ फिंगरप्रिंट। ये अभी इसलिए एरर दे रहा है क्योंकि मैंने अपने मोबाइल में कोई भी अभी फिंगरप्रिंट को सेट नहीं करा हुआ। जब तक फिंगरप्रिंट सेट नहीं होगी जब तक ये ऑप्शन ऑन नहीं होगा। तो पहले आप फिंगरप्रिंट को सेट कर लेते हैं। फिंगरप्रिंट को सेट करने के लिए जाना है वो मोबाइल की सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद अगर आपने अभी तक, अगर आपके पास कोई दूसरा मोबाइल है, मेरे पास सैमसंग के मोबाइल पे दिखा रहा हूँ, अगर आपके पास दूसरा मोबाइल है तो आपको यहाँ पर सर्च कर लेना है फिंगरप्रिंट का ऑप्शन। आपको फिंगरप्रिंट का ऑप्शन पे जाके आपको फिंगरप्रिंट को ऐड कर लेना है। तो मैं भी अपने एक फिंगरप्रिंट को ऐड कर लेता हूँ, तो पूरा बता दूंगा कैसे। तो फिंगरप्रिंट ऐड करने के लिए आपको अपना पिन, पासवर्ड या पैटर्न जो भी आपको डालना रहेगा। उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर उसको कॉन्फ़िगर कर लेना है। तो थोड़ा सा टाइम लगेगा, उसको कॉन्फ़िगर कर लेते हैं। तो दोस्तों आप देखिए फाइनली मेरा हो चुका है कॉन्फ़िगर। आप देखेंगे हंड्रेड परसेंट हो चुका है। अब आपको कर देना है उसको डन। जैसे ही डन करेंगे तो इसको ऑन कर लेना है फिंगरप्रिंट अनलॉक को।
अब ये हो चुका है ऑन। ऑन करने के बाद आपको वापस जाना है अपने मोबाइल के whatsapp पे। whatsapp पे जाने के बाद आपको जाना है यहाँ थ्री डॉट पे, यहाँ जाना है सेटिंग पे। सेटिंग में जाने के बाद जाना है अकाउंट पे एंड यहाँ जाना है प्राइवेसी पे और सबसे नीचे जाना है आपको फिंगरप्रिंट लॉक पे। तो सबसे पहले आपको इसको ऑन करना रहेगा। जैसे ही आप इसको ऑन करेंगे तो आपसे फिंगरप्रिंट मांगेगा और ये ऑन हो चुका है। अब अगर आप जाएंगे whatsapp web पे और link a device ऑप्शन को यूज़ करेंगे तो आप देखेंगे अब आपसे वो फिंगरप्रिंट को एक्सेस कर रहा है। अगर इसके बाद भी आपका ऑप्शन नहीं आ रहा है तो आपको एक बार अनइंस्टॉल करके अपने पूरा बैकअप लेने के बाद, अनइंस्टॉल करने के बाद आप इसको यूज़ करेंगे तो आपका ऑप्शन आ जाएगा। बट इस ऑप्शन से अगर आप यूज़ करेंगे तो आपके डेफिनेटली आपका फिंगरप्रिंट वर्क करने लगेगा। तो thank you दोस्तों। दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो पसंद है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। अगर आपको लगता है कि मेरे वीडियो में कुछ कमी है दोस्तों मुझे डिसलाइक भी कर सकते हैं। और अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने मेरे चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल नोटिफिकेशन वाला आइकन को भी दबाना ना भूलें ताकि मेरी लेटेस्ट वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिल सके दोस्तों। और मुझे इंस्टाग्राम और फेसबुक फॉलो करना भी ना भूलें, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन पर मिल जाएगा। तो thank you दोस्तों।